आज बनाएंगे Tandoori aloo bharta। इंग्रेडिएंट्स सभी के घरों में अवेलेबल होते ही है, तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज की ये रेसिपी आपको पसंद आते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे, फिर इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी जीरा। जीरा को स्प्लैटर होने देंगे और फिर उसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी आधा चम्मच के करीब। फिर उसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू जिनको हमने स्मैश कर लिया है और आलू का छिलका निकाल लिया है। तो आलू को पहले से उबाल के ठंडा कर लीजिए तो ये काम आसानी से हो जाते हैं। अभी आलू को हमें मीडियम फ्लेम में थोड़ा सा फ्राई करना है जब तक कि ना आलू के ऊपर हल्का सा कलर आ जाए। तो इससे क्या होता है, आलू फ्राई हो जाते हैं और इसमें बहुत ही अच्छी सी फ्लेवर आते हैं। वैसे भी जब हम भरता बनाते हैं तो उसे थोड़ा सा फ्राई या फिर जला लेते हैं, तो इस वजह से आलू को तो हम जला नहीं सकते, तो आलू को हम फ्राई कर लेंगे तो उससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम करके इसे पकाना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो आलू के ऊपर हल्का हल्का कलर्स आ गए हैं और हल्का सा आलू जल भी गए हैं। तो ऐसे ही आलू हमें चाहिए। तो अभी इसे निकाल के साइड में रख देंगे और फिर पैन में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ले लेंगे और इसे गर्म करने के बाद इसमें वापस से थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे और इसी के साथ साथ इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए प्याज। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ को पतले पतले काट लिया है। तो अभी हमें प्याज को फ्राई करना है अच्छे से। तो जब तक कि ना प्याज थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाए, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, तब तक हमें इसे मीडियम हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी आधा चम्मच के करीब। फिर इसमें जाएगी कटे हुए हरी मिर्च, साथ में जाएगी अदरक और लहसुन का पेस्ट एक चम्मच के करीब। तो अभी इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके फ्राई करना है हमें, क्योंकि अदरक और लहसुन का कच्चापन हमें इसमें नहीं चाहिए। तो जब तक कि ना प्याज अच्छे से भून जाए और अदरक लहसुन का कच्चापन चली जाए, तब तक हमें इसे मीडियम फ्लेम पे भूनते रहना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये फ्राई हो चुके हैं, अच्छे से भून चुके हैं। तो इसी स्टेज में ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर, रोस्टेड जीरा पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हमने यहाँ पर नमक नहीं डाला है, नमक हम बाद में ऐड कर लेंगे। तो इसे कुछ सेकंड्स के लिए भूनने के बाद इसमें ऐड कर देंगे टमाटो प्यूरी दो बड़े चम्मच। आप चाहो तो इसमें टमाटर को पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हो, पर उससे क्या होता है, टमाटर को बहुत ज़्यादा देर तक हमें भूनते रहना होता है, जो कि टमाटर प्यूरी में हमें उतना देर तक भूनना नहीं हो है। बस दो से तीन मिनट इसे भून लेंगे तो काम हो जाते हैं। फिर इसमें ऐड कर देंगे फेंटे हुए दही दो चम्मच।
तो दही को डालने के बाद इसे हमें लगातार भूनते रहना है, क्योंकि दही ना फटे, इस वजह से हमें इसे लगातार भूनते रहना है हाई फ्लेम पर। तो दही को कर्डल होने से बचाने के लिए हमें इसे भूनते रहना चाहिए और इसे हम करीब एक से दो मिनट इस तरह से लगातार भूनते रहेंगे बिना छोड़े। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए धनिए का पत्ता। इसे भी इसी के साथ अच्छे से भून लेंगे। पर धनिए का पत्ता इसी स्टेज में डालिए तो क्यों क्या होता है कि इसका जो फ्लेवर है वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेश रहते हैं। एकदम आखिर में डालने से तो बहुत ज़्यादा इसका फ्लेवर आते हैं, तो इसे हम इस स्टेज में डालेंगे। तो फिर इसमें ऐड कर देंगे फ्राई की हुई उबले आलू और साथ में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इन सभी चीज़ों को आपस में बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो इस स्टेज में थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो, पर मैं पहले इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी और उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा अभी पकाना नहीं है। आलू पके हुए हैं, मसाला भी अच्छे से भुने हुए हैं, तो इसे हमें बहुत ज़्यादा देर तक पकाना नहीं होता है। बस अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते करते ही ये काफ़ी ज़्यादा भून जाते हैं। आलू को हमें बहुत गाढ़ा नहीं बनाना है, मतलब एकदम टाइट नहीं बनाना है। तो इस वजह से इस स्टेज में मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी वन फोर्थ कप गर्म पानी। यहाँ पर ठंडा पानी बिल्कुल ना डालें, गर्म पानी डालें। और गर्म पानी डालने के बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो करके ही हमें इसे कुछ देर और पकाना है, जब तक कि ना एक्स्ट्रा जो पानी हमने डाले हैं वो सूख जाए और आलू ना ग्रेवी ना सूखा ऐसी कंसिस्टेंसी में आ जाए। मतलब आलू का ग्रेवी आलू में से लूज़ नहीं होना चाहिए और वैसे ही हमें इस तरह के बनाने हैं। और आप देख सकते हो ये तैयार हो चुके हैं, तो इसे हमें और पकाना नहीं है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और आखिर में इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर और फिर इसे मिक्स कर देंगे। और एक एकदम आखिर में हमें इसमें धुंगार लगाना है, तो उससे पहले थोड़ा सा फ्रेश क्रीम इस तरह से ऊपर से डाल देंगे। ये मैंने दो चम्मच फ्रेश क्रीम ले लिया है और इसे हमें अभी मिलाना नहीं है। तो क्या करेंगे, अभी बीच में एक कटोरी रख देंगे, थोड़ा सा जगह बना कर कटोरी को इस तरह से रख देंगे। और पहले से ही मैंने एक कोयले की टुकड़े को आग में रख दिया था ताकि ये थोड़ा सा जल जाए, तो इसे सावधानी से कटोरी में रख देंगे। ऊपर से थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे, बस एक चुटकी भर। फिर ऊपर से थोड़ा सा घी ऐड कर देंगे और ये करने के बाद इसका ढक्कन लगा देंगे। तो इस प्रोसेस को कहते हैं धुंगार, यानी कि Smoky फ्लेवर जो खाने में आते हैं ना, वो इस प्रोसेस में ही आते हैं। तो इसे हमें पाँच मिनट तक ऐसे ही छोड़ना है बिना हिलाए। और ये जो होल है ना, इसे कवर कर लेंगे।
तो इसके लिए या तो इसमें कुछ आटे की लोई छोटा सा इसमें लगा दीजिए या फिर उंगली से ही थोड़ा सा कुछ देर इसे ऐसे दबा कर रखें तो अंदर जो स्टीम बनेंगे, जो धुआँ आएँगे, वो बाहर नहीं निकलते हैं, वो खाने में एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो इस वजह से थोड़ा सा टाइम यहाँ पर लगेंगे, करीब पाँच मिनट हमें इसे इस तरह से ही छोड़ना है और उसके बाद ये पूरी तरह से तैयार हो जाते हैं सर्व करने के लिए। तो अभी पाँच मिनट के बाद ढक्कन निकाल लेंगे और बीच में से जो कोयले का टुकड़ा है उसे भी निकाल लेंगे चिमटे की मदद से। ये काफ़ी गर्म है, इसमें हाथ बिल्कुल ना लगाए। और ये जो घी बच गए हैं ना, इसे फेंकेंगे नहीं, इसे इसी खाने में ऐड कर देंगे इस तरह से, क्योंकि ये जो घी है ये बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल बन चुके हैं, तो इसको बिल्कुल भी वेस्ट ना करें। और इसे डालने के बाद अभी इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए तैयार है। इसे आप रोटी, पराठा कुछ भी देकर सर्व कर सकते हो, ये बहुत टेस्टी बनते हैं। घर पर इसे ज़रूर ट्राई करके देखें और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी है और कोई भी सुझाव हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।